नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे you tube channel में स्वागत है। Welcome to this vedio. तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं pharmaceutical incompatibilities के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है इस टॉपिक के ऊपर। सिंपल टॉपिक है। इस वीडियो के अंदर आपको शॉर्ट नोट्स भी अवेलेबल कर दिया जाएगा। तो सब्जेक्ट कौन सा हमारे पास, pharmaceutics, जो कि b pharmacy में भी है और d pharmacy में भी है। ओके, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे you tube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, because हम जब भी वीडियोज़ अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन पहले आपको मिलेगी और आप इजीली हमारी वीडियो देख सकते हो। तो देख लीजिए यहाँ पर definition of the incompatibility. Incompatibility की डेफिनेशन देख लीजिए। Incompatibility refers to the interaction between two or more substance which leads to changes in the chemical, physical, therapeutic properties of the pharmaceutical dosage form. तो इनकम्पेटिबिलिटी क्या होती है फ्रेंड्स, जो हमारे pharmaceutical डोसेज फॉर्म होते हैं तो उनके अंदर कुछ चेंजेस आते हैं, जैसे कि केमिकल चेंजेस, फिजिकल चेंजेस या फिर थेराप्यूटिक चेंजेस। तो इसी को हम इनकम्पेटिबिलिटी बोलते हैं। ओके, आप देखेंगे हम इनकम्पेटिबिलिटीज़ के कुछ टाइप होते हैं, टाइप के बारे में पढ़ेंगे। कंसेप्ट यहाँ पे आपकी क्लियर होनी चाहिए कि इनकम्पेटिबिलिटी क्या होती है। इनकम्पेटिबिलिटी क्या होती है, तो जो हमारे डोसेस फॉर्म है तो डोसेस फॉर्म के अंदर कुछ चेंजेस होते हैं। ओके, जैसे केमिकल चेंजेस या फिर फिजिकल चेंजेस या फिर थेराप्यूटिकल चेंजेस, उसी को ही हम इनकम्पेटिबिलिटी कहते हैं। देख लीजिए उसके अंदर types of the incompatibility. Incompatibility के टोटल थ्री टाइप्स है, therapeutic incompatibility, physical incompatibility and chemical incompatibility. तो इन तीनों के बारे में हम डिटेल में जानकारी लेने वाले। उसके अंदर फर्स्ट है physical incompatibility. अब इसके अंदर फर्स्ट है physical incompatibility. तो physical incompatibility क्या होती है, interaction between two or more substance which leads to changes in the colour, odour, taste, viscosity and morphology. तो जो हमारा डोसेस फॉर्म है फ्रेंड्स, तो डोसेस फॉर्म में फिजिकल चेंजेस होते हैं, उसी को हम physical incompatibility कहते हैं। कैसे आप फिजिकल चेंजेस कैसे, उसकी जो भी हमारा डोसेस फॉर्म है तो डोसेस फॉर्म का कलर चेंज हो सकता है। समझ लीजिए हमारा डोसेस फॉर्म, डोसेस फॉर्म जो है अगर आपको रेड कलर का होना चाहिए होना चाहिए लेकिन वो पिंक कलर का हो गया, तो उसी को हम physical incompatibility कहते हैं। उसकी ऑर्डर चेंज हो गई या फिर टेस्ट चेंज हो गई, उसकी विस्कोसिटी चेंज हो गई, तो इन सबको हम physical incompatibility कहते हैं। ओके, physical incompatibility समझ में आ गई आपको। जो भी हमारा डोसेस फॉर्म है तो उसके अंदर कुछ फिजिकल चेंजेस होते हैं, उसी को हम physical incompatibility कहते हैं। नेक्स्ट देख लीजिए, it is also called pharmaceutical incompatibilities, इसी को हम pharmaceutical incompatibilities भी कहते हैं। नेक्स्ट देख लीजिए chemical incompatibility. अब chemical incompatibility मतलब क्या, जो हमारा डोसेस फॉर्म है, डोसेस फॉर्म के अंदर कुछ केमिकली चेंजेस होते हैं, उसी को हम फिजिकल सॉरी chemical incompatibilities कहते हैं। जैसे कि आप देख लीजिए इसके अंदर इसका ऑक्सीडेशन हो गया जो भी हमारा डोसेस फॉर्म है उसका, या फिर हाइड्रोलाइसिस हो गया, या फिर पॉलीमराइजेशन हो गया, आइसोमराइजेशन, डीकार्बोक्सिलेशन, जो भी चेंजेस यहाँ पर केमिकली होते हैं उसी को हम pharmaceutical सॉरी chemical incompatibility कहते हैं। ओके, थर्ड है हमारे पास थेराप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी। अब थेराप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी की कंसेप्ट समझ लीजिए आप, समझ लीजिए हमारा सॉलिड डोसेस फॉर्म है। ओके, और अगर हमें सॉलिड डोसेस फॉर्म बनाना है और बन गया हमारा लिक्विड डोसेस फॉर्म, उसी को हम थेराप्यूटिक incompatibilities कहते हैं। Changes in the dosage form, dosage form जो चेंजेस होते हैं डोसेस फॉर्म के, उसी को हम थेराप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी कहते हैं। ओके, आपको बनाना था सॉलिड डोसेस फॉर्म लेकिन बन गया लिक्विड डोसेस फॉर्म, उसी को हम थेराप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी कहते हैं। Okay, it is also called drug interaction, इसी को हम ड्रग इंटरएक्शन भी कहते हैं। ओके, तो आई होप फ्रेंड आपको फिजिकल, केमिकल और थेराप्यूटिक incompatibilities समझ में आ गई होगी, उसकी डेफिनेशन आपको समझ में आ गई होगी। अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much friends.